अब लोग आपको आज यह बताने जा रहे हैं कि हम लोग कैसे कंपेर करते हैं दो वशिंग पाउडर को और कंपेरिजन क्यों ज़रूरी है क्योंकि आपको हर चीज का एक मानक सेट करना होता है एक आपको ऐसा पाउडर चाहिए होता है कि जिससे आप अपनी जहाग को कम आपको कम्ली करते हैं इसको हम लोग यही काम करते हैं इसको हम लोग के आपको कभी नहीं बता चलेगा कि आपको कितनी फोमिंग चाहिए अगर आप इन्डीविजुली टेस्ट करें लेँ तो ढ़ी यह सके और यह स्वामों ने ले नहीं चाहिएँ एक इसने दो नहीं थे ॉबर के ह्याँवटर & नाथ तॉल के दोनों में ही डाला है यह सब एक educational वीडियो है कि आपको यह बताना है कि हम एक washing powder को कैसे test करते हैं कैसे judge करते हैं तो हम लोग यह lab की ट्यूब है इसको lab tubes कहते हैं और इसमें भी आप कभी भी किसी भी चीज को चेक करेंगे तो मार्केट में मिले वाला कोई भी washing powder से आप उसको compare करें तो दो equal काम करेंगे कि आप दोनों में सेम पानी लेंगे दोनों में सेम quantity लेंगे और दोनों को शेक करेंगे और लैब में भी हम लोग इसी तरीके से इसको टेस्स करते हैं किसे देखते कि फोम हाइट कित्ती है तो यह फोम हाइट करने का बहुत सिंबल प्रोसेस है कि दिए जैसे हम यह बूठ और में 10 ग्राम लिया दा और दस्वाहिस्सरा भी आ था तो इसके अव फोम हाइड देखेंगे कित्ती आ रही है कि इस निंसरे को भी शेक कर के इसका भी फोवाइड कि फोम पáticas देखेंगे कि इसमें सब्सक्राइब जो बता देता है कि इतने ग्रांप या इतने फॉम हाइट आ रही है इससे हमको यह पता चलता है कि वाशिंग पाउडर के फॉर्मलेशन में हमको क्या सुधार करना है अगर फॉम हाइट कम है तो कैसे बढ़ानी है किस दाइरों में क्या चीजे आपको करनी है सो सबसे पहले आपके साथ है तो यह इक सिंपल सा प्रोसेस है जिससे हम अपने लाब में देखते हैं और भी बहुत सारी कम से कम साथ से आठ चीजे टेस्ट करते हैं वाशिंग पाउडर में और वह भी टेस्टिंग होती है कमपेलजन से आप से मैं अनुरोद करूंगा और निवेधन करूंगा कि आप अपना वाशिंग पाउडर मेरे पास लेके आईए अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आपकी प्रॉब्लम ममा याज सवल्व होंगी हम आपका फॉर्मलेशन करें का कॉलोटी बढ़ा दें और आपकी कोई भी प्रॉब्लम में लेके आता हूं और हम ़ो तो टेस्टिंग भी करते हैं आपकर हम लोगे लाव सेट अप कर ली है आप देख सकते हैं इदर हमारी लाव है और इसमें हमारे 10 से 12 कारमीटर वाशिंग पॉल्डर के टेस्ट हो जाते हैं जो जरूरी है एक बड़ी मल्टीनेशनल कंपणी में जो लाव होती है उसी की तरह एक छोटी लाव है हमारे पास लेकिन सब कुछ हमारे टेस्टिंग हो जाती है तो आपसे यह है कि आप अपना फॉर्मॉलेशन या तो हमसे ओन्नाइन शेयर कर लीजे टेस्टिंग का एक चार्ज है कंसेटेंसी का चार्ज है 800 रुपे की मेरी फीस है जो मैं कंसेटेंसी के लेता हूं जिसमें आपका मैं फॉर्मॉलेशन सही कर दूंगा और आपको अगर टेस्ट रिपोर्ट से यह टेस्ट रिजल्ट सही है और एक सेटिपिकेट शेह तो उसके भी फीस आपको पे करनी पड़े कि वह भी एट हंटेंट उपीस की है तो आप जब इसको करेंगे त को लेकर जाओ तो आपको बेचने में असानी होगी तो आप हमसे आईए जुड़िये अपनी प्राउब्लम को सॉल्ब कराइए हमाया पास कुछ फॉर्मॉलेशन ऐसे हैं कुछ केमिकल्स ऐसे हैं वाशिंग पॉडर के जिसमें अच्छा वाशिंग पॉडर बन जाता है तो जुड़िये थैंक यू पर वाशिंग इस वीडियो एवा गुड़िये